अगर आप इतिहास भुगोल में जरा भी रूची रखते हैं तो पामीर के पठार के बारे में आप जरूर जानते होंगे इसे दुनिया की छट भी कहा जाता है और इसी छट के बीच में एक प्राचीन रहस्यमई जील भी है जिसका नाम कराकूल जील है समुद्र तल से करीब 4000 मीटर की हुचाई पर इस्थी दिया जील 380 वर्ग किलो मीटर में फेली हुई है और 230 मीटर तक गहरी है यह जील देखने में बेहद ही खुबसूरत लगती है क्योंकि यह चारों तरब से बरविले, पहाडों और उचे रेगिस्तानी इलाके से खिरी हुई है लेकिन इस जील तक पहुचना इतना आसान नहीं है यहां तक आने के लिए लोगों को जोखिम भरे सफर करने पड़ते हैं हाला कि जोखिमों से नहीं डरने वाले लोग दूर दूर से इस जील को देखने के लिए आते हैं वैसे सच्चाई तो किसी को भी नहीं पता लेकिन कहा जाता है कि इस जील का निर्मान करीब धाई करोर साल पहले धर्ती से एक खुल का पिंड के टकराने की वज़े से हुआ था पहले तो इस जील का नाम ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया के नाम पर रखा गया था लेकिन बाद में सोवियत संग ने इसका नाम बदल दिया और कराकुल जील रख दिया इसका मतलब होता है काली जील इस जील के बारे में कहा जाता है कि इसके पानी में नमक की मातरा बहुत ही जादा है और इसी वज़े से इसमें कोई भी जीव नहीं पाया जाता बस एक खास तरह की मचली इस पानी में जिन्दा रह पाती है इस मचली का नाम है स्टोन लोच ये मचली बलुवा तलचट वाली जीलो में आराम से रह सकती है हाला की समय-समय पर इस जील के आसपास के दलडली किनारों पर हेमाले परवत पर रहने वाले बाज और तिभबती तितर चरुर घुमते वे चले आते हैं मरत सागर यानि की डेट सी का नाम तो आपने सुना ही होगा जिसके पानी में इतना नमक है कि वहाँ पर कोई भी जीव जिन्दा नहीं रह सकता कराकुल जील को भी दूसरा डेट सी कहा जा सकता है इससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि जील के आसपास एक छोटा स गाउं भी है जिसका नाम भी कराकुल है लेकिन इस गाउं में बहुत ही कम लोग रहते हैं और इसी वज़ए से ये किसी भुता गाउं से कम नहीं लगता इस जील को लेकर जो सबसे हेरान करने वाली बात है वो यह कीज जील के पानी दिन में कई बार अपना रंग बदलता ह कभी जील नीले रंकी दिखाई देती है तो कभी फिरोजी रंकी और शाम होते होते इसका पानी गहरा काला दिखाई देने लगता है अब एसा क्यों होता है? इसके बारे में कोई सटिक जानकारी उपलब्द नहीं है दोस्तों आपको यह वीडियो केसा लगा? हमें कमेंट करकर जरूर बताईए और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें साथ ही चेनल को सस्क्राइब करना न भूले वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद